मैं जय Adhyayan Mantra की फैमिली में आपका स्वागत करता हूं। आइए मिलकर इस फैमिली को थोड़ा और बड़ा बनाते हैं। तो मैं देख रहा था काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे थे कि आप ना फीस ज़्यादा रख दे रहे हो। देखो हम फीस क्यों ज़्यादा रख रहे हैं, क्या उसकी वजह है, हम डिफरेंट क्यों हैं, वो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लगेगा। तो आज मैं किसी भी एग्जाम के सिलेबस का कोई डिस्कस आपसे नहीं करूंगा, ठीक है। ये एक कॉमन टॉपिक लेकर मैं आपके लिए आया हूं। ये इंपॉर्टेंट डीएसएसबी के लिए भी है, केवीएस के लिए भी है और NVS के लिए भी है, ठीक है। तो इसको समझते हैं और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप मिस्टेक क्या करते हो एग्जाम में, आपसे क्वेश्चन देरी में क्यों होता है एग्जाम में जाके, आप टाइम क्यों लगा देते हो, ठीक है। उस टाइम को हम सेव कैसे करें, क्वेश्चन को जल्दी कैसे सॉल्व करें, वो सारी बातों पर मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है, in a zoo there are rabbit and pigeon, if heads are counted there are 200, if legs are counted there are 580, how many pigeons are there. ठीक है, अगर क्वेश्चन को मैं हिंदी में समझाना चाहूँ तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किसी चिड़ियाघर में खरगोश तथा कबूतर हैं, यदि उनके सिरों की गिनती की जाए तो 200 आती है, यदि उनके पैरों की गिनती की जाए तो 540 आती है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि कबूतर कितने हैं ये बता दो चिड़ियाघर में, ठीक है। अच्छा, मैंने देखा है जो बच्चा कॉमन अप्रोच इस क्वेश्चन में लगाता है वो दो तरह की अप्रोच लगाता है। पहली अप्रोच लगाता है क्वेश्चन को इक्वेशन बनाकर सॉल्व करेगा या क्वेश्चन को मिक्सचर एलिगेशन से करेगा। हमको दोनों अप्रोच से बचना है, हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे उस पर भी मैं डिस्कस करूंगा। पहले आइए देखते हैं आपकी अप्रोच जो आप लगाते हो, ठीक है। पहली अप्रोच आप क्या लगाते हो कि आप ना नंबर ऑफ रैबिट मान लेते हो आर और नंबर ऑफ रैबिट मान लेते हो पी, तो दोनों को अगर ऐड करोगे तो उनकी जो संख्या दे रखी है क्वेश्चन ने कितना दे रखा है 200, ठीक है। अच्छा, आपको पता है रैबिट के पास कितना लेग होता है 4 और पीजन के पास कितना लेग होता है 2। तो आप फिर अगली इक्वेशन बनाते हो four R plus two P बराबर कितना 580। यहां से पी और आर की वैल्यू निकालोगे तो आपको नंबर ऑफ रैबिट और नंबर ऑफ पीजन आपको पता लग जाएंगे। एक ये अप्रोच होती है, ठीक है, ये एक नॉर्मल अप्रोच है। एक और बच्चा क्या लगाता है इसमें मिक्सचर और एलिगेशन वाले अप्रोच लगाता है, ठीक है। तो इन दोनों अप्रोच से ना आपको बचना है, ना तो मिक्सचर एलिगेशन वाली आपको अप्रोच लगानी है, ना इक्वेशन बेस्ड वाली अप्रोच आपको लगानी है, ठीक है। इन दोनों अप्रोच से ना आपको बचना है, ठीक है। अब बात आती है अगर ये अप्रोच नहीं लगानी तो क्या अप्रोच लगानी चाहिए, हमको क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना चाहिए। क्वेश्चन ये ऐसा है कि इसके लिए ना पेन और कॉपी चलाने की भी जरूरत नहीं है आपको, ना तो पेन की जरूरत है ना कॉपी की जरूरत है। आप ना ऐसे ही सोचकर लॉजिकली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो थोड़ा समझना, ठीक है। थोड़ी सी ना बात है कॉमन, उनको समझना। आपसे अगर मैं पूछता हूं कि रैबिट के पास कितना पैर होता है तो आप कहोगे रैबिट के पास पैर होता है कितना 4। पीजन के पास कितना पैर होता है तो आप कहोगे पीजन के पास पैर होता है 2, ठीक है। थोड़ा सा जो लॉजिक है वो समझना। अगर मैं पूछूं कि किसी व्यक्ति के पास कितने पैर होते हैं तो आप कहोगे 2, ठीक है। अच्छा, सिर कितना होता है? सिर तो सभी के पास कितना होता है? एक। वो पर्सन हो, वो कोई जानवर हो, कोई भी हो, ठीक है, कोई एनिमल हो, उसके सिर भी कितना होता है? एक। अगर मैं कहता हूं कि मान लो आपकी क्लास है, उसमें ना 20 पर्सन बैठे हुए हैं, 20 व्यक्ति बैठे हुए हैं, ठीक है, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि नंबर ऑफ लेग्स बता दो उनके कितने होंगे, तो आप कहोगे 40, ठीक है। अच्छा, अगर एक और क्वेश्चन मैं आपसे ये उल्टा पूछता, मैं कहता कि किसी कक्षा में, किसी क्लास में ना 60 लेग्स हैं, तो नंबर ऑफ पर्सन कितने होंगे, तो आप कहोगे 30, ठीक है। यही वाली अप्रोच हमें यहां पर लगानी है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये कह रहा था कि जो सिर है ना वो मिलाकर कितना है 200। सिर तो रैबिट का भी एक होगा और पीजन का भी कितना रहा होगा एक, ठीक है, ये मिलाकर कितना है 200। अब क्वेश्चन कह रहा है अगर उनके लेग्स को अगर काउंट किया जाए तो कितना आता है 580। अब थोड़ा सा ना यहां पर लॉजिक है उसको समझना। रैबिट का पास कितना पैर होता है तो आप कहोगे 4, और पीजन के पास कितना पैर होता है 2। आपने ये मान लो कि दोनों के पास दो दो पैर थे, ठीक है, और जो रैबिट के पास कितना पैर है 4, तो जो 2 एक्स्ट्रा है रैबिट के पास उस पैर को ना छोड़ दो, अभी काउंट मत करो, ठीक है। पीजन के पास कितना पैर होता है 2, रैबिट के पास कितना होता है 4, तो जो रैबिट के पास जो 4 पैर है तो 2, मैं ये कह सकता हूं पीजन से 2 ज्यादा है, तो जो पीजन से जो 2 ज्यादा है रैबिट के पास उसके पैर को ना छोड़ दो, अभी काउंट मत करो। आप खुद सोचो अगर दो दो पैर दोनों एनिमल के पास होता तो 200 क्या है सिर है, तो 200 सिर पर कितने लेग हो जाते, तो आप कहते 400 लेग हो जाते। अच्छा, क्वेश्चन ने तो मुझसे बोला कितने लेग हैं 580, यानी अभी भी 180 सिर बचा हुआ है। 180 हेड जो बच गया, सिर बच गया, वो किसकी वजह से बचा, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, केवल रैबिट, क्योंकि रैबिट का ना हम 2 लेग्स पहले छोड़कर आए थे। तो आप खुद सोचो 180 लेग को दो दो के हिसाब से कितने रैबिट में बांटोगे, तो आप कहोगे रैबिट को बांटा जाएगा कितने, 90 में, 90 रैबिट में बांट सकते हो। आप खुद सोचो अगर दोनों को मिलाकर 200 है, तो अगर एक सॉरी 90 कौन लेकर चला गया, रैबिट चला गया, तो पीजन के पास कितना रह गया सिर्फ 110, यानी पीजन कितने रहे होंगे 110 रहे होंगे। तो आप इस नॉर्मल अप्रोच से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। फिर भी क्वेश्चन आपको थोड़ा ना कॉम्प्लिकेटेड लगा होगा, समझ में थोड़ा कम आया होगा, आप लिखे बिना नहीं मानोगे, अगर लिखे बिना नहीं मानोगे क्वेश्चन को थोड़ा लिखकर भी सॉल्व कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, पर आपको यही अप्रोच आपको इस क्वेश्चन में अपनानी है, ठीक है। मैं बताने जा रहा हूं कैसे, ठीक है। हम बात कर रहे थे किसकी, रैबिट की और किसकी, पीजन की, ठीक है। हम रैबिट और पीजन की बात कर रहे थे, तो रैबिट के पास कितना लेग होता है, 4 लेग, और पीजन के पास कितना होता है, 2 लेग, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन कह रहा है दोनों के पास मिलाकर हेड कितना था, 200 था, और दोनों के पास लेग मिलाकर कितना है, 580 है, ठीक है। मैं आपसे ये कह रहा हूं रैबिट के पास कितना लेग है, 4 लेग, तो इसके पास 2 लेग तो रहा होगा और 2 एक्स्ट्रा रहा होगा, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो जो 2 लेग एक्स्ट्रा उसको अभी छोड़ देते हैं, मैं ये मानकर चल रहा हूं कि दोनों एनिमल के पास 2 2 लेग है, ठीक है। हमेशा कम वाले को मानना है। इस वाला क्वेश्चन अगर इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है, ये वाला क्वेश्चन डी ट्रिपल एस बी में पिछली बार एक या दो क्वेश्चन हर एग्जाम में मैं देख रहा था, ठीक है। एनयूएस में भी क्वेश्चन ऐसे पूछे गए हैं और केवीएस में भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो सबके लिए एक कॉमन टॉपिक है, तो हमेशा कम वाले को मानना है, जिस एनिमल के पास कम हो उतना मान लो, उसको अलग कर दो। तो मैं ये कह सकता हूं टू टू लेग तो सबके पास है, दो दो लेग तो सबके पास है। आपको सोचो हेड कितने थे, 200 थे। अगर सबके पास कितने लेग हैं, दो लेग हैं, तो 200 सिर पर कितने लेग हो जाते, दो से मल्टीप्लाई करो कितना लेग हो जाते, 400, 400 लेग हो जाते। पर क्वेश्चन मुझसे कह रहा था कितने लेग हैं, 580, तो 400 लेग अगर चले गए तो बचा कितना, 180। अभी भी 180 लेग बचा हुआ है। 180 लेग हम काउंट नहीं कर पा रहे। क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि जो रैबिट के पास दो लेग एक्स्ट्रा था, हम उन्हें उसको शुरुआत में काउंट करके नहीं आए थे। तो आप खुद सोचो इस 180 लेग के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल रह गया, केवल रैबिट। तो आप खुद सोचो 180 लेग को दो दो के हिसाब से कितने रैबिट में बांट दोगे, तो आप कहोगे किससे डिवाइड दे दो, दो से। तो दो से अगर इसको काटते हो कितना, 90। तो 90 तो क्या रहा होगा, रैबिट। पर क्वेश्चन कह रहा है दोनों को मिलाकर कितना था, 200। अगर दोनों को मिलाकर 200 था तो 200 में से कितना, 90 कम कर दो तो पीजन कितना आए होंगे, 110। तो आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप इस बात को समझे होंगे। ठीक है, और एक बार कोशिश करना कि एग्जाम में आप पेन ना चलाओ, आप ऐसे ही सॉल्व कर सकते हो। एक बार फिर से मैं उस अप्रोच को बताने की कोशिश करता हूं जो मैंने शुरुआत में बताई थी। देखो रैबिट के पास कितना होता है लेग, 4, पीजन के पास कितना लेग होता है, 2। ठीक है, मैंने देखा सिर कितने हैं, 200 हैं टोटल, और लेग कितने हैं, 580। आप ये सोचो कि रैबिट के पास ना 4 लेग है तो 2 लेग एक्स्ट्रा है किससे, पीजन से, तो दोनों एनिमल के पास दो दो लेग थे तो थे ही। ठीक है, और जो 2 लेग एक्स्ट्रा उसको हम बाद में काउंट करेंगे, उसकी दिक्कत नहीं लेनी, उसको छोड़ दो। ठीक है, तो अगर दोनों एनिमल के पास दो दो लेग थे, टोटल 200 सिर थे, तो 200 सिरों पर कितने लेग हो जाते, तो आप कहिए 400 लेग हो जाएंगे। 400 लेग हमारे अकॉर्डिंग हो गए, पर क्वेश्चन कह रहा है कितने लेग हैं, 580, यानी 180 लेग अभी भी बचा हुआ है। 180 लेग के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, केवल रैबिट। तो आप खुद सोचो 180 लेग को दो दो के हिसाब से कितने रैबिट में बांट दोगे, तो आप कहोगे 90। तो मैंने देखा दोनों एनिमल मिलाकर कितना था, 200 था, क्योंकि सिर तो एक एक ही रहा होगा। अगर 90 क्या है रैबिट, तो बाद बाकी 110 क्या रहे होंगे, पीजन। तो आप क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कर सकते हो। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है 300 divided among 80 student of a class such that each boy get 5 rupee and each girl get 3 rupee, then find number of boys. देखो ये भी क्वेश्चन ना वही है, ठीक है, हेड और लेग वाला ही क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन ने ना अपनी क्या बदली है, कहानी बदली है। ठीक है, और क्वेश्चन ना कहानी बदल बदल कर आपकी कहानी बदलने लगता है। ठीक है, क्योंकि आपको लगता है दूसरा क्वेश्चन डिफरेंट क्वेश्चन पूछ लिया गया, आप क्वेश्चन को पहचान ही नहीं पाते हो, क्योंकि इतनी प्रैक्टिस आप कम करते हो। तो थोड़ी प्रैक्टिस आपको बढ़ानी है और क्वेश्चनों को ध्यान देना है, और आपको क्वेश्चन समझ में आएगा कि क्या पूछा गया और क्वेश्चन को किस तरीके से करना है। ये भी क्वेश्चन ऐसा है, इसके लिए पेन तक चलाने की जरूरत नहीं, क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कर सकते हो। मैंने देखा कि बॉय के पास कितना रुपया जा रहा है, 5, गर्ल के पास कितना जा रहा है, 3 रुपए। हिंदी में क्वेश्चन को समझा देता हूं। क्वेश्चन कह रहा है 300 रुपए की धनराशि को 80 विद्यार्थियों के बीच इस प्रकार बांटा जाता है कि प्रत्येक लड़के को तो 5 रुपए तथा प्रत्येक लड़की को 3 रुपए प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो हमेशा ना कम वाले को मानो। आप ये सोचो कि बॉयज के पास कितना जा रहा है, 5, और गर्ल्स के पास कितना जा रहा है, 3। तो आप ये मान लो कि बॉयज के पास ना 2 एक्स्ट्रा जा रहा है, 3 3 तो सबके पास जा रहा था, हमेशा कम वाले को मानना है। तो 3 3 अगर हर स्टूडेंट के पास जा रहा होगा, क्वेश्चन कह रहा है कितना स्टूडेंट है, 80, तो खुद सोचो 80 स्टूडेंट में तीन तीन रुपए बांट रहे हो तो कितना रुपया बांट दोगे आप? आप कहोगे 240 रुपए बांट देंगे, पर क्वेश्चन कह रहा है 300 रुपए बांटा गया, तो अभी भी ना 60 रुपए बच गया। जो 60 रुपए एक्स्ट्रा जो बचा, ये 60 रुपए एक्स्ट्रा किसके पास गया होगा? क्योंकि 2 रुपया हम किसका छोड़कर आ रहे थे, बॉयज का, तो ये पक्का 60 रुपए किसके पास गया होगा, बॉयज के पास। आप खुद सोचो दो दो रुपए के हिसाब से 60 रुपए को कितने बॉयज में बांट दोगे, तो आप कहोगे 30 में, तो ऑप्शन नंबर सी 30 आंसर हो जाएगा। ठीक है, <laughs> उम्मीद करता हूं आप इस क्वेश्चन को समझोगे। फिर भी मैं एक बार आपको पेन चलाकर क्वेश्चन को सॉल्व करना सिखाता हूं। ठीक है, क्वेश्चन किसकी बात कर रहा था, बॉयज की और गर्ल्स की। तो मैंने देखा बॉयज को कितना रुपया मिल रहा है, 5 रुपए, और क्वेश्चन कह रहा है गर्ल्स को कितना मिल रहा है, 3 रुपए। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन कह रहा है स्टूडेंट कितना है, अस्सी, अस्सी स्टूडेंट के बीच में बांटा गया और कितना रुपया बांटा गया, 300 रुपये, 300 रुपये को बांटा गया। क्वेश्चन ये कह रहा है। तो मैं ये कह रहा हूं हमेशा ना छोटे वाले अमाउंट को मान लो, 3 रुपये 2 रुपये एक्स्ट्रा जा रहा होगा, यानी तीन तीन रुपये तो दोनों के पास बराबर जा रहा होगा। ठीक है, जो एक्स्ट्रा उसको रख दो, उसको काउंट नहीं करना। तीन तीन तो हर स्टूडेंट के पास गया हो, चाहे वो बॉयज रहा हो या गर्ल्स रहा हो। ठीक है, तो आपको सोचो तीन तीन रुपये अगर 80 स्टूडेंट के पास गया तो टोटल कितना रुपया गया होगा, तो आप कहोगे 3 से मल्टीप्लाई कर दो कितना, 240 रुपये। तो 240 रुपये बांट दिया गया होगा पूरी क्लास में। पर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नहीं जी कितना बांटा गया था, 300 रुपये। 300 रुपये को बांटा गया, तो अभी भी कितना रुपया बच गया, 60 रुपये। 60 रुपये जो एक्स्ट्रा बचा है वो किसके पास गया, वो कौन रिस्पॉन्सिबल है उसके लिए, तो आप कहोगे कौन रिस्पॉन्सिबल है, बॉयज। तो 60 रुपए को दो दो के हिसाब से कितने बॉयज में बांट दोगे, तो आप कहोगे जी कितने में बॉयज में बढ़ जाएगा ये, 30 बॉयज में। तो बॉयज कितने रहे होंगे, 30। ठीक है, अगर मान लो क्वेश्चन ये भी पूछ लिया था नंबर ऑफ गर्ल्स बता दो, तो आपको पता है टोटल स्टूडेंट कितना था, 80, 30 अगर बॉयज रहे होंगे तो 50 क्या रहे होंगे, गर्ल्स रहे होंगे। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर से क्वेश्चन वैसे ही आ गया। क्वेश्चन कह रहा है a man has some hen and cow, if he if the number of heads be 60 and the number of feet equal 200 then find number of hens. ठीक है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है। क्वेश्चन फिर से ये कह रहा है कि किसी व्यक्ति के पास क्या है, कुछ मुर्गियां हैं और कुछ क्या है, गाय हैं। अगर उनके सिरों की गिनती की जाए तो 60 आता है और अगर उनके पैरों की गिनती की जाए तो 200 आता है। तो क्वेश्चन कह रहा है नंबर ऑफ हैन बता दो, यानी मुर्गियों की संख्या बता दो। ठीक है, अच्छा तो फिर से मैं वही अप्रोच अपनाऊंगा। मुझे पता है मुर्गियों के पास कितने पैर होते हैं, 2, गाय के पास कितना पैर होता है, 4। तो गाय के पास अगर 4 है तो मैं ये कह सकता हूं मुर्गियों से 2 पैर ज्यादा है किसके पास, गाय के पास। तो जो 2 पैर एक्स्ट्रा है उसको अभी छोड़ दो, दो दो तो सबके पास था, जो मिनिमम वाला है उसको मानना हमारा बार। ठीक है, तो दो दो पैर अगर था तो 60 सिरों पर कितने पैर हो जाते, तो आप कहोगे 60 सिरों पर दो दो के हिसाब से 120 पैर हो जाते। पर क्वेश्चन कह रहा है नहीं जी कितने पैर हैं, 200। अभी भी ना 80 पैर बचा हुआ है। 80 पैर किसके, कौन रिस्पॉन्सिबल है 80 पैर के लिए, तो आप कहोगे काउ, क्योंकि हम दो काउंट करके नहीं आ रहे थे शुरुआत में। तो आप खुद सोचो 80 पैरों को दो दो के हिसाब से कितने काउ में बांट दोगे, तो आप कहोगे कितना काउ में बांट देंगे हम, 40 काउ में। 40 काउ में बांट देंगे। टोटल कितना सिर था, 60, तो 20 क्या रही होंगी मुर्गियां, 40 अगर हटा देते हो। ठीक है, आइए देखते हैं क्वेश्चन को, अगर आप सजाकर सॉल्व करना चाहते हो तो कैसे करोगे। ठीक है, तो बात किसकी हो रही थी? काउ की। बात किसकी हो रही थी? हेन की। तो आपको पता है काउ के कितने पैर? चार। हेन के कितने पैर? दो। तो दो पैर तो इसके पास हैं ही और दो पैर एक्स्ट्रा हैं, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है हेड कितने थे? हेड थे जी साठ और लेग कितने थे जी दो सौ। ये क्वेश्चन ने बात बोली। तो मैं ये कह रहा हूं जो दो लेग एक्स्ट्रा है काउ के पास उसको अभी छोड़ दो, आप ना दो दो दोनों के पास मानकर चलो, ठीक है। अगर दो दो दोनों के पास थे तो साठ सिरों पर दो दो के हिसाब से कितने लेग हो जाएंगे? तो आप कहोगे कितने हो जाएंगे? एक सौ बीस। पर क्वेश्चन कह रहा है नहीं जी कितने लेग हैं? दो सौ, तो बचा कितना? अस्सी। ये अस्सी लेग के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? केवल काउ। दो दो के हिसाब से कितने काउ में बांट दोगे? आप कहोगे जी चालीस काउ में बांट देंगे। अगर चालीस काउ रहे, रहे होंगे, टोटल कितने थे? साठ, ठीक है। तो हैन कितनी रही होंगी? तो आप कहोगे साठ में से चालीस को कम कर दो, हैन रही होंगी जी बीस, बीस मुर्गियां रही होंगी, ठीक है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन बहुत अच्छी समझ में आया होगा। कोई इक्वेशन और कोई मिक्सचर एलिगेशन लगाने की जरूरत नहीं, क्वेश्चन को ऐसे ही आप सॉल्व कर सकते हो। आइए देखते हैं next question, question number four. Question number four थोड़ा अच्छा है। क्वेश्चन कह रहा है sum of rupees six point four is made of eighty coins which are either ten पैसे और फाइव पैसे coin, how many are five paise coin. Question कह रहा है कि छह दशमलव चार रुपए के अस्सी सिक्कों को, सॉरी फिर से मैं हिंदी में बोल देता हूं। क्वेश्चन कह रहा है छह दशमलव चार रुपए के अस्सी सिक्कों में या तो दस पैसे के सिक्के हैं या पांच पैसे के सिक्के हैं, ठीक है। यानी छह सौ छह दशमलव चार रुपए की धनराशि है, उसमें कितने कॉइन है? अस्सी कॉइन है। जो अस्सी कॉइनों में या तो पांच पैसे के सिक्के हैं या दस पैसे के सिक्के हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है कि आपको यह बताना कि पांच पैसे के कितने सिक्के रहे होंगे, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन भी ऐसा ही है, बस फिर से मैं ये कह रहा हूं कहानी थोड़ी बदली गई है, ठीक है। तो कहानी बदलने से आपकी कहानी नहीं बदलनी चाहिए, ठीक है। हाँ, तो क्वेश्चन कह रहा है कितना है? सिक्स पॉइंट फोर जीरो ये रुपये है। अगर इसको पैसे में चेंज करना चाहते हो तो सौ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आप कहोगे छह सौ चालीस पैसे रहा होगा, ठीक है। अच्छा, तो या तो कॉइन की अगर बात की जाए तो दस पैसे के कॉइन थे या किसके थे? पांच पैसे के कॉइन थे। फिर से मैं ये कहूंगा अगर दस पैसे और पांच पैसे के कॉइन थे तो पांच पैसा कैसे बन रहा होगा? पांच पैसे से बन रहा होगा प्लस में पांच पैसे से बन रहा होगा। तो हमेशा कम पर फोकस करना है, जो एक्स्ट्रा उसको छोड़ दिया करो, ठीक है। तो नंबर ऑफ कॉइन कितने थे? अस्सी थे, अस्सी कॉइन थे। कॉइन कितने थे? अस्सी, ठीक है, एट्टी कॉइन थे। अच्छा, आपको सोचो पांच पांच पैसे के अगर 80 कॉइन रहे होंगे तो कितना पैसा बन गया होगा, तो आप कहते 400 पैसा, 400 पैसा बन गया होगा। पर क्वेश्चन कह रहा है नहीं जी कितना है टोटल 640, तो 400 पैसे को हटा देते तो बचा कितना, 140 पैसा बचा, ठीक है, सॉरी 240 बचा, कितना बचा 240। अच्छा ये 240 पैसा के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, केवल 10 पैसे वाले कॉइन, ठीक है, कितने वाले कॉइन, 10 पैसे वाले कॉइन। तो 5-5 पैसे के हिसाब से 240 पैसे को कितने कॉइन में बांट दोगे, तो आप इसको काट लो कितना 48, 48 कॉइन किसके रहे होंगे, 10 पैसे के, ठीक है। ध्यान रखना जो एक्स्ट्रा है उसी की संख्या निकल के आएगी, पहले 48 कॉइन रहे होंगे, पर क्वेश्चन कह रहा है number of find number of 5 पैसे कॉइन, मतलब 5 पैसों की सिक्कों की संख्या बतानी है। तो ये तो 48 तो कैसे 10 पैसे के कॉइन थे, टोटल कितने हैं 80 हैं। अगर 48 कॉइन किसके हैं 10 पैसे के, तो 5 पैसे के सिक्के कितने रहे होंगे, आप हटा दो, मतलब 80 में से ना 48 कम कर दो, 80 में से अगर 48 कम करते हो तो कितना आएगा 32, 32 कॉइन कौन से रहे होंगे 5 पैसे वाले, आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप इस क्वेश्चन को भी समझे होंगे, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है। ये क्वेश्चन इसी बार के डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था ऐसा, ठीक है। मुझे भी उम्मीद नहीं थी कि टाइम और डिस्टेंस से क्वेश्चन इस तरीके का क्रिएट कर देगा एग्जाम, पर अगर आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आते हैं तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे, ठीक है। अगर आपने मेरी सारी बातों को अभी समझा है तो क्वेश्चन को बिना पेन चलाए आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया गया है। क्वेश्चन कह रहा है person cover 80 kilometre distance by taxi and car, he pay 5 rupee per kilometre for car and 15 rupee per kilometre for taxi, ठीक है। देखो यहां पर ना जो लिखा हुआ है वो है 5 रुपी 5 किलोमीटर, वो 5 रुपी पर किलोमीटर है, ठीक है। Rupee 5 kilometre पर, पर kilometre for car and 15 rupee per kilometre for taxi, taxi है ध्यान रखना दूसरे में। अब कह रहा है if he pay total 600 rupee for whole journey, find the how much distance covered by taxi. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन को मैं हिंदी में समझाता हूं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि 80 किलोमीटर की दूरी कार और टैक्सी से तय की गई, कुछ दूरी मतलब कार से की गई, कुछ टैक्सी से की गई। अब क्वेश्चन कह रहा है कि 5 रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से कार के लिए मतलब किराया दिया गया और 15 रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से टैक्सी के लिए किराया दिया गया, ठीक है। और क्वेश्चन कह रहा है टोटल कितना रुपया दिया गया किराए में, 600 रुपये दिया गया, यानी कुछ दूरी उसने कार से 5 रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से तय करी, कुछ दूरी उसने टैक्सी से 15 रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से तय करी, टोटल कितना रुपया खर्च हो गया उसका 600। तो क्वेश्चन ये कह रहा है टैक्सी से कितनी दूरी अगर गया होगा, ठीक है। अच्छा तो देखो ये भी क्वेश्चन ऐसा है कि इसके लिए पेन और कॉपी चलाने की कोई जरूरत नहीं है, आपको ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। मैं फिर से कह रहा हूं, आप ना छोटे वाले हिस्से को पकड़ के चलो। टैक्सी की मैंने देखा कार के लिए ना 5 रुपए प्रति किलोमीटर दे रहा है और टैक्सी के लिए कितना दे रहा है, 15 रुपए प्रति किलोमीटर दे रहा है, ठीक है। अच्छा तो आप खुद सोचो, पांच रुपए अगर कार के लिए दे रहा है, पंद्रह रुपए टैक्सी के लिए दे रहा है, तो अगर वो पांच पांच रुपए सारे किलोमीटर के लिए खर्च करता, यानी जो दस रुपए प्रति किलोमीटर कार का अलग खर्चा उसको छोड़ दो, अभी दस रुपए को हम काउंट नहीं चल कर रहे, तो पांच पांच के हिसाब से अस्सी किलोमीटर की दूरी कितने रुपए में तय होती, तो आप कहते चार सौ रुपए में। पर क्वेश्चन कह रहा है नहीं जी कितना रुपया खर्च हुआ था, तो आप कहोगे छह सौ रुपया खर्च हुआ था। अगर छह सौ रुपया खर्च हुआ था यानी दो सौ रुपये अभी भी एक्स्ट्रा बचा हुआ है। ये दो सौ रुपये एक्स्ट्रा क्यों बच गया, क्योंकि हम दस रुपये काउंट नहीं करके आए। दस रुपये किसका काउंट नहीं किया हमने, टैक्सी का। टैक्सी का हम छोड़कर आ रहे हैं दस रुपये। तो आपको सोचो अगर टैक्सी का दस रुपये आप छोड़कर आ रहे हो तो दो सौ रुपये की जर्नी उसने दस दस के हिसाब से कितने किलोमीटर के लिए तय करी होगी, तो आप कहोगे जी बीस किलोमीटर के लिए। तो आंसर हो जाएगा डी, बीस किलोमीटर। ठीक है, अब फिर भी नहीं समझ में आया तो मैं आपको क्वेश्चन इस तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं, समझना। क्वेश्चन कह रहा है टोटल जो डिस्टेंस है वो कितनी है, अस्सी किलोमीटर की है। ठीक है, और टोटल जो रुपया खर्च हुआ है वो छह सौ रुपया हुआ है पूरी जर्नी में। ठीक है, या वो दोनों से मिलाकर जो हुआ है। अब टैक्सी की बात कर रहा है क्वेश्चन, और किसकी बात कर रहा है, कार की। ठीक है, तो क्वेश्चन कह रहा है कार के लिए कितना खर्च करता है वो, पांच रुपये पर किलोमीटर खर्च करता है, और टैक्सी के लिए कितना खर्च करता है, पंद्रह रुपये पर किलोमीटर खर्च करता है। तो मैं ये कह सकता हूं टैक्सी के लिए दस रुपये प्रति किलोमीटर उसने एक्स्ट्रा खर्च किया और पांच रुपये किलोमीटर इसके बराबर किया कार के बराबर। तो जो एक्स्ट्रा उसको छोड़ दो, आप ना हमेशा कम को मान के चलो, पांच पांच किलोमीटर सॉरी पांच रुपये प्रति किलोमीटर दोनों से खर्च किया उसने। ठीक है, अगर पांच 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 रुपए के हिसाब से वो अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करता तो अस्सी किलोमीटर के लिए पांच पांच के हिसाब से कितना रुपया खर्च कर देता, चार सौ। पर क्वेश्चन कह रहा नहीं जी कितना खर्च किया, दो सौ। यानी दो सौ रुपया जो खर्च हुआ होगा वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, केवल टैक्सी। किस हिसाब से, किस हिसाब से हर किलोमीटर के लिए कितना टैक्सी दे रही होगी, दस रुपए। दस रुपए किराया देना पड़ रहा होगा हर किलोमीटर के लिए। तो दो सौ रुपए दस दस के, दस दस के हिसाब से कितने किलोमीटर के लिए खर्च कर दोगे आप, तो आपको बीस किलोमीटर के लिए। तो टैक्सी से कितना चला होगा, बीस किलोमीटर। मान लो क्वेश्चन ये भी कह देता कार से कितनी डिस्टेंस कवर करी, तो आपको पता है टोटल डिस्टेंस कितनी है अस्सी, बीस को हटा दोगे तो साठ किलोमीटर किससे गया होगा, कार से। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको आज की क्लास बहुत पसंद आई होगी, और सारे जैसी भी आपको क्लास लगी उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें रिप्लाई जरूर किएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ मैं जय अनुमति आपसे चाहूँगा। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।